नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे सितंबर और अक्टूबर 2020 के जितने भी UP Current Affairs होंगे उनको हम इस वीडियो में देखेंगे। तो बिना देर के चलते अपने टॉपिक पे। पहला है, उत्तर प्रदेश में विद्यादान माह के रूप में मनाया गया, तो यह मनाया गया सितंबर एवं अक्टूबर माह। ठीक है, इसके लिए उच्च शिक्षा की डिजिटल लाइब्रेरीज में अधिक से अधिक संख्या में ई कंटेंट अपलोड करने वाले शिक्षकों और उनकी संख्याओं को जो है छः श्रेणियों में पुरस्कृत किया गया। और यह जो है ई कंटेंट पोर्टल, इसका जो नाम दिया गया है यह नाम है यूपी उच्च शिक्षा डिजिटल लाइब्रेरी। ठीक है, नेक्स्ट, आगरा में स्थित मुगल म्यूजियम का नाम अब रखा जाएगा, तो नाम जो रखा जाएगा वो छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पर रखा जाएगा। और यह जो है ताजमहल जो है ताजमहल में पूर्वी गेट पर बन रहा है और यह म्यूजियम लगभग डेढ़ सौ करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। नेक्स्ट, प्रदेश की दूसरी बड़ी इमारत बनेगी, तो यह प्रदेश की दूसरी बड़ी इमारत बनेगी कानपुर के ट्रांस गंगा हाईटेक सिटी में। ठीक है, और जो कि यूपी की दूसरी सबसे बड़ी इमारत होगी और इसमें पचपन से साठ मंजिल तक के आवासीय फ्लैट बनाए जाएंगे। और हम आपको बता दें कि सबसे बड़ी इमारत जो है नोएडा के सेक्टर में बनाई जा रही है, जो सुपरनोवा परियोजना में है, जिसकी ऊंचाई छप्पन से अस्सी मंजिल होगी, जो अभी प्रस्तावित है। ठीक है, नेक्स्ट, प्रदेश की ग्यारह सड़कें शहीदों के नाम से जाने जाएंगे। और ये जो ग्यारह सड़कें जो शहीदों के नाम से जाएंगे जाने जाएंगे, यह जो है मुजफ्फरनगर में नदी रोड पर नए सेतु का नामकरण पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए वीर जवान प्रशांत शर्मा के नाम पर किया जाएगा। ठीक है, अधिसूचना जारी की गई है किसके द्वारा? यह अधिसूचना जारी की गई है लोक निर्माण विभाग द्वारा। नेक्स्ट, राज्य का पहला फैक्ट्री कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा, तो यह कहाँ बनाया जाएगा? आगरा में बनाया जाएगा। और इसकी जो लागत होगी वह होगी एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। और कॉम्प्लेक्स में जो है अड़सठ यानी कि अड़सठ फैक्ट्रियां संचालित होंगी तथा एग्जीबिशन एरिया भी बनेगा। और इसमें उद्योग कौन-कौन से होंगे, जैसे कि चमड़ा हो गया यानी चमड़ा कटाई हो गया, सिलाई हो गया, और आईटी उद्योग हो गए, साइकिलें हो गई, प्रिंटिंग हो गए, चाय पैकिंग हो गए, और कार्टन लेन कारपोरेट हो गए, जूते हो गए, चप्पल हो गए आदि सभी की फैक्ट्रियां जो हैं इसमें उद्योग के रूप में रहेंगी। ठीक है, नेक्स्ट, प्रदेश के किस जनपद में टेक्सटाइल पार्क बनेगा? तो प्रदेश के फतेहगंज पश्चिम में बनेगा, जो कि यह बरेली में है। ठीक है, बरेली। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश सरकार ने अपनी पहली कृषि निर्यात नीति की घोषणा की। तो राज्य सरकार ने 2024 तक कृषि उत्पादों का निर्यात दोगुना करने का लक्ष्य रखा है और इसके लिए किसान और उद्यमियों को प्रोत्साहन देने के अनेक कदम उठाए जाएंगे और यह नीति जो है किसानों की आय की दोगुना करने के लक्ष्य में घोषणा की गई है। नेक्स्ट है, इलाहाबाद हाई कोर्ट में चार नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। तो चार नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है। तो पहले हैं सुभाष चंद्र शर्मा, अपर न्यायाधीश पद पर रहेंगे, और सुभाष चंद्र हैं दूसरे, वो अपर न्यायाधीश पद पे ये भी रहेंगे, और संजय कुमार पचौरी ये भी अपर न्यायाधीश पद पे, और श्रीमती सरोज यादव ये भी अपर न्यायाधीश पद पे। ठीक है, नेक्स्ट, प्रदेश में भौतिक स्टाम्प पेपर बंद, अब सिर्फ ई स्टाम्प लागू होंगे। ई स्टाम्प जो है उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी जो है stock holding corporation of India को सौंपी गई है और ई स्टाम्पिंग जो है इसको सुविधाजनक बनाने के लिए दस हज़ार स्टाम्प विक्रेता नियुक्त किए जाएंगे तथा एक लाख रुपए की ई स्टाम्पिंग पर विक्रेता को एक सौ पंद्रह रुपये कमीशन मिलेगा। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में बेवले एंड स्टॉक रिवॉल्वर बनाया जाएगा। यह हरदोई जिले के संडीला कस्बे में फैक्ट्री इसकी लगाई जाएगी, जो लखनऊ की सियाल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के साथ समझौता किया है। इसके पहले चरण में जो है point three two M M का रिवॉल्वर बनाया जाएगा। नेक्स्ट, प्रदेश की श्रम कल्याण परिषद द्वारा तीन नई योजनाओं का प्रारंभ होगा और राष्ट्र ऋषि दत्तोपंत ठेंगड़ी के जन्म शताब्दी वर्ष के समापन पर शुभारंभ होगा यह। और इसके जो पूर्व खेल मंत्री चेतन चौहान के नाम पर श्रमिक खेल कल्याण यो-, योजना और कवित्री महादेवी वर्मा श्रमिक पुस्तक योजना और स्वामी विवेकानंद धार्मिक एवं पर्यटन यात्रा योजना, ये जो हैं तीनों योजनाएं प्रारंभ की जाएंगी, जो 10 नवंबर को किया जाएगा। ठीक है, और यूपी जो श्रम कल्याण परिषद में अभी जो है 11 के बजाय कितने सदस्य होंगे? इक्यावन सदस्य होंगे, ये नोट में लिख लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट, किस विश्वविद्यालय ने इसरो के लिए दुनिया का सबसे क्षमतावान कार्बन एरोजेल हाइड्रोजन स्टोरेज विकसित कर दिखाया है? तो यह है बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने। मंगल और मानव मिशन में इस तकनीक की महत्वपूर्ण भूमिका होगी और बीएचयू जो है यह देश में देश का एकमात्र हाइड्रोजन सेंटर है जो इस तरह के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व के शोध पर काम करता है। एक जनपद एक उत्पाद के जैसे ही प्रदेश सरकार अब एक जिला एक धरोहर गांव योजना शुरू करेगी। इसका जो इस मतलब इस योजना का जो लक्ष्य है वो ऐसे सबसे श्रेष्ठ ग्राम की कला और उससे जुड़े कलाकारों को मंच प्रदान करना है। आल्हा, विरहा, कजरी आदि के उद्भव स्थलों के साथ ही विशेष हस्तशिल्प के गांवों का भी चयन किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, यू राइज पोर्टल है। तो यू राइज पोर्टल क्या है? इससे जो है प्राविधिक, व्यावसायिक और कौशल विकास से जुड़े 20 लाख छात्र छात्राओं और विशेषज्ञों को लाभ मिलेगा। और इस पोर्टल के जो मतलब ये जो पोर्टल है इसके माध्यम से किसी भी छात्र या छात्रा के बारे में जानकारी मिल सकेगी। और उत्तर प्रदेश जो है देश का पहला राज्य है जहां देश का पहला एकीकृत पोर्टल लागू हुआ है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय द्वारा जारी साक्षरता आंकड़ों में उत्तर प्रदेश का स्थान रहा, तो ये है थर्टी सेवेंटी थ्री परसेंट, जो कि यूपी के साक्षर दर तिहत्तर की फीसदी है। ठीक है, तिहत्तर फीसदी है। वहीं शीर्ष राज्य केरल है और सबसे कम साक्षरता आंध्र प्रदेश की है। जनगणना 2011 के अनुसार यूपी में साक्षरता दर 67% है। नेक्स्ट, देश का सबसे बड़ा स्टार्टअप केंद्र स्थापित किया जाएगा, तो यह स्थापित कहाँ पे किया जाएगा? लखनऊ में किया जाएगा। और software technology parks of India के द्वारा। वहीं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित उत्कृष्टता का केंद्र आईआईटी कानपुर की मदद से नोएडा में स्थापित किया जाएगा। मेरठ, कानपुर, प्रयागराज, गोरखपुर, आगरा, वाराणसी, लखनऊ और बरेली में आईटी पार्क बनाई जाएंगी। ठीक है, नेक्स्ट, राज्य सरकार द्वारा वैदिक विश्वविद्यालय स्थापित किया जा रहा है, तो कहाँ पे किया जा रहा है? ये प्रयागराज में किया जा रहा है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण अब बल्क ड्रग पार्क का निर्माण कर रहा है, तो यह कहाँ पे किया जाएगा? ललितपुर में कर रहा है। और 2060 एकड़ में प्रस्तावित इस पार्क की स्थापना में करीब 24,000 करोड़ का निवेश और 31,000 लोगों को रोजगार के अवसर मिल सकेंगे। और इसकी स्थापना से दवाइयाँ, दवाइयों और चिकित्सीय उपकरणों के उत्पादन को भी बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के जैविक खाद्य प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन किया गया, तो यह किया गया किसके द्वारा किया गया? हरसिमरत कौर बादल द्वारा किया गया, जो कि केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हैं। और इससे जो है 5000 किसान लाभान्वित लाभान्वित होंगे और इससे पचास दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए के निवेश का भी लाभ मिलेगा। और इस इकाई का नाम जो है Messrs organic India private limited होगा। नेक्स्ट, 300 करोड़ रुपए के सबसे बड़े ऑक्सीजन प्लांट का शुभारंभ किया गया, तो यह शुभारंभ कहाँ पे किया गया है? गाजियाबाद में किया गया है और गाजियाबाद के मोदी नगर में किया गया है। इसमें उच्च गुणवत्ता के लिक्विड ऑक्सीजन का मरीजों के स्थान स्पेस शटल में किया जा सकेगा। ठीक है, नेक्स्ट है, ई संजीवनी पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन ओपीडी सेवा उपलब्ध कराने में यूपी का स्थान है, कौन सा स्थान है यूपी का? दूसरा स्थान है। जबकि शीर्ष स्थान यानी कि पहला स्थान किसका है? तमिलनाडु का है, तमिलनाडु का। और यूपी में अब तक जो है एक लाख एक सौ नौ लोग इस सेवा का प्रयोग कर चुके हैं। नेक्स्ट, प्रदेश में ग्रीन फील्ड डेयरी का निर्माण किया जाएगा और जो कि आठ स्थानों पे किया जाएगा। और ये आठ स्थान कौन-कौन से हैं? लखनऊ है, वाराणसी है, अयोध्या है, मेरठ, बरेली, मुरादाबाद, गोरखपुर व फिरोजाबाद। इन आठों स्थानों पर जो है ग्रीनफील्ड डेयरी का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पूरी तरह से बनेगा इको फ्रेंडली। इको फ्रेंडली तो बनेगा, पर इसमें जो है दो सौ छियानवे किलोमीटर लंबे इस एक्सप्रेसवे के दोनों तरफ जो है दो दशमलव सात जीरो लाख यानी कि दो दशमलव सात जीरो लाख जो है पेड़ लगाने की योजना बनाई गई है। नेक्स्ट, प्रदेश में ऊर्जा विभाग द्वारा तापीय विद्युत ग्रहों से बिजली उत्पादन क्षमता का लक्ष्य रखा गया है। तो ये जो लक्ष्य रखा गया कितने मेगावाट तक का, तो सात हज़ार दो सौ साठ मेगावाट तक का ये लक्ष्य रखा गया है और यह जो है दो हज़ार बाईस तक इसका लक्ष्य रखा गया है। इसमें जो है कि इससे अब यूपी की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता बढ़कर बारह हज़ार सात सौ चौंतीस मेगावाट हो जाएगी। नेक्स्ट, सितंबर में केंद्रीय सांख्यिकी मंत्रालय की ओर से जारी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में उत्तर प्रदेश की महंगाई दर रही तो सेवन पॉइंट जीरो थ्री, जो कि यह जो है यह छठवें स्थान पर रही। ठीक है, तो पहले स्थान पर कौन सी रही, तो पहले स्थान पर रही आपका असम, दूसरे स्थान पे पश्चिम बंगाल, तीसरे पे उड़ीसा, चौथे पे तेलंगाना और पांचवें पे उत्तराखंड और छठे पे उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट, आईआईटी बीएचयू के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के चेयरमैन बने, तो इसके चेयरमैन बने डॉक्टर कोटा हरिनारायण। ठीक है, जो कि लड़ाकू विमान तेजस बनाने वाले डॉक्टर हरि डॉक्टर कोटा हरिनारायण हैं। नेक्स्ट, बनारस की तर्ज पर जनपद में कूज चलाने की योजना बनाई गई। तो यह जो कूज योजना चलाई गई है यह जो है पर्यटन के विकास के लिए चलाई गई है और योजना जो है अयोध्या में सरयू नदी पर यानी कि गुप्ता घाट से अयोध्या तक होगी। नेक्स्ट, प्रदेश सरकार जो है कृषि निर्यात सुविधा केंद्र खोलेगी, जो कि जो कृषि निर्यात होगा वो कृषि निर्यात को दोगुना करने के लिए इस सुविधा को खोलेगी। जैसे कि आंवला के लिए प्रतापगढ़ और लखनऊ तथा सहारनपुर समेत अयोध्या एवं वाराणसी को आम के क्लस्टर में रखा जाएगा। नेक्स्ट है आपका, गर्भवती महिलाओं में कोरोना वायरस उपचार हेतु प्रदेश का पहला मदर चाइल्ड कोविड नाइन्टीन जो है अस्पताल बनाया गया। सॉरी, यहाँ पे अस्पताल होगा, जो फिर से देख लेते हैं। गर्भवती महिलाओं में कोरोना वायरस उपचार हेतु प्रदेश का पहला मदर चाइल्ड कोविड नाइन्टीन अस्पताल बनाया गया। तो यह बनाया गया है एम सी एच विंग को बनाया गया है।
जो कि लखनऊ के चिन्हट में स्थित है। नेक्स्ट है आपका इंडियन स्मार्ट अवार्ड कंटेस्ट 2020 में जो है प्रदेश के कितनी सीटें शामिल, सिटी शामिल हैं? तो प्रदेश की चार सिटी शामिल है इसमें। तो ये जो चार सिटी हैं, कौन-कौन सी सिटी हैं उत्तर प्रदेश की? पहला है सहारनपुर, दूसरा है वाराणसी, तीसरा है आगरा और चौथा है अलीगढ़। ये चारों राज्य जो हैं इंडियन स्मार्ट अवार्ड कंटेस्ट 2020 में प्रदेश के चार सिटी जो हैं ये शामिल हुए हैं। नेक्स्ट है आपका प्रदेश में प्रत्येक डिवीज़न में एक हवाई अड्डा बनाने की योजना लागू की गई। तो डिवीज़न में जो है एक हवाई अड्डा लागू कर योजना जो है लागू कर लागू की गई है, जो कि 20 हवाई अड्डों का निर्माण किया जाएगा। यूपी सरकार का जो है कहना है कि विमानन क्षेत्र नोएडा तक सीमित नहीं होगा, बल्कि अब जो है यूपी के पूरे राज्य में विकसित करने की योजना बनाई गई है। तो ये जो है राज्य में हम इसमें पॉइंट बताते हैं कि राज्य में जो है कुल मंडल कितने हैं, तो राज्य में टोटली मंडल हो हैं अठारह, ठीक है, अठारह मंडल राज्य में हैं। नेक्स्ट, प्रदेश में खोले जाएंगे नए मेडिकल कॉलेज। तो कितने नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे? आठ नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। और आठ मेडिकल जो खोले जाएंगे कहाँ कहाँ खोले जाएंगे? एटा, गाजीपुर, देवरिया, प्रतापगढ़, फतेहपुर, मिर्जापुर, सिद्धार्थनगर और हरदोई। ये आठों स्थान पर जो है नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। और यह जो है दो जिलों के बीच में एक मेडिकल कॉलेज रहेगा। हम बता दें आपको कि यूपी में पुराने आठ मेडिकल कॉलेज हैं, इसके अलावा अठारह मेडिकल कॉलेज जो है निर्माणाधीन है, यानी कि अठारह जो है पेंडिंग में है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिले में बनेंगे तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन। तो तस्करी पुलिस जो है तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन बनाए जाएंगे। यह जो है महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा से संबंधित है। और जो है इसमें पॉइंट बता दें कि इन पुलिस स्टेशनों को मामला दर्ज करने और स्वतंत्र रूप से मामले की जांच करने के लिए पर्याप्त अधिकार दिए जाएंगे। हम आपको बता दें कि राज्य सरकार जो है चालीस नई मानव तस्करी विरोधी इकाइयों की स्थापना करने जा रही है। कितनी? चालीस, जो जिलों में पुलिस थानों की तरह काम करेंगी। ठीक है, तो ये था आपका उत्तर प्रदेश करंट अफेयर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।